नमस्कार दोस्तों, आपका अपनी channel baby care with fun में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आठवें महीने में क्या आप कैसे पता लगा सकते हैं कि आपके घर जो शिशु आने वाला है वो क्या होगा, वो बेबी गर्ल होगी या baby boy. तो आइए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं लड़का और लड़की में कोई भी भेदभाव नहीं कर रही हूं। मैं आप लोगों को अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रही हूं। कई बार क्या होता है कि हमारे मन में जो जिज्ञासा होती है, इस वीडियो के माध्यम से आपके मन में जो जिज्ञासा होगी वो शांत हो जाएगी। तो पहला लक्षण है, आठवें महीने में एक अल्ट्रासाउंड होता है लेवल टू, अगर उसमें आपकी एफ एच आर वन फोर्टी से ऊपर आती है तो आपके घर में एक baby boy का जन्म होने वाला है। सेकंड है, अगर आपका पेट फुटबॉल की तरह है, मतलब कि नीचे की तरफ लटका हुआ नहीं है, ऊपर की तरफ उठा हुआ है, तो आपके घर में एक baby boy का जन्म होगा। थर्ड है, जिन महिलाओं को पूरी pregnancy कमर में दर्द रहता है उनको baby boy होता है। ये बात हमारी पुरानी दादा नानी दादी होती थी वो लोग ये बताते थे, क्योंकि कहा जाता है पुराने ज़माने में कि बच्चा पीठ, baby boy जो पीठ में दर्द करता है और जो बेबी गर्ल होती है वो पेट में दर्द करती है। फोर्थ है, जिन महिलाओं को लेफ़्ट साइड सोना पसंद है होता है उन महिलाओं को baby boy होता है, और जिन महिलाओं को पूरी pregnancy राइट साइड में सोने को पसंद होता है उनको बेबी गर्ल होती है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना। Thank you for watching this video. Bye bye.